आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न दिया गया आपको, एक विशिष्ट कोड भाषा में क्वेश्चन को क्या लिखा जाता है? J F V H G R L M. Answer को क्या लिखा जाता है? ZMHDVI लिखा जाता है। तो इसी कोड भाषा में प्रॉब्लम को किस प्रकार लिखा जाएगा? आपको चार विकल्प दिए गए हैं, आपको बताना है इन चारों विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही है। इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको एक चीज पता होनी चाहिए। हम क्या करते हैं, पहले ए बी सी डी लिख लेते हैं। A B C D E F G H I J K L M. फिर क्या लिख लेते हैं, N O P Q R S T U V W X Y and Z लिख लीजिए। अब आप क्या करिए, इसी का उल्टा लिख दीजिए, A B C D E F G H I J K L M. यहां पर क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा, O P Q R S T U V W X Y and Z. अगर आपने इसको लिख लिया तो आपका ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। कैसे, अब आपको देखना है यहाँ पर, आप देख रहे हैं क्वेश्चन क्यू का जे दिया हुआ है, तो क्यू और जे क्या है, अपोजिट है एक दूसरे के। यू का क्या है, एफ दिया हुआ है, तो आप देखिए यू का एफ है, अपोजिट है एक दूसरे के, यहाँ पर जे और क्यू है एक दूसरे के अपोजिट। इसी तरह ई का वी है, तो देखिए ई कहाँ है, ई का वी आता है कि नहीं आता है, बिल्कुल आ रहा है। तो आप देख रहे हैं ये सेम पैटर्न फॉलो कर रहा है। दूसरे में भी ए का जेड है, बिल्कुल ए का जेड है। एन का एम होता है, एन का एम होता है, बिल्कुल आप कहीं से भी देख लें, एम का एन होता है, एन का एम होता है, ठीक है। इसी तरह आपको प्रॉब्लम का लिखना है, तो हम चलिए प्रॉब्लम लिख लेते हैं। अब आपको क्या दिया गया है, प्रॉब्लम, तो P R O B L E M, ठीक है। अब हम ऊपर वाले से देखेंगे, ठीक है। पी का क्या हो जाएगा, तब आप यहां पे देख रहे हैं पी का क्या होता है, के होता है, ठीक है। तो हम क्या लिख लेंगे यहां पर, उसके नीचे उसका के लिख लेंगे। आर का क्या होता है, आई होता है, तो आई लिख लेंगे। ओ का क्या होता है, एल होता है। बी का क्या होता है, वाई होता है। एल का क्या होता है, यहां से देखिए ओ होता है, ओ लिख लीजिए। ई के किसके नीचे, ई के नीचे क्या आता है, वी आता है, वी लिख लीजिए। एम के नीचे क्या आता है, एम के नीचे एन आता है। आपका मिल गया कोड जो आपको चाहिए था, क्योंकि सेम अपोजिट कर दिया गया था, अपोजिट लेटर ले लिए गए थे, तो आपका K I L Y O V N. अब ऑप्शन देखते हैं, पहला जे है, गलत है। दूसरा के आई के हो गया, एक्स हो गया, गलत हो गया। तीसरा जे से स्टार्ट है, गलत ही है। चौथा K I L Y O V N, तो आपका चौथा विकल्प जो है वो सही है। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।